दोस्तो क्या आपने एक ऐसी मचली को देखा है जिसे हाथ में पकड़ने पर बिल्कुल गेंद की तरह गोल हो जाती है और क्या आपने एक ऐसी मचली को देखा है जो कि अपने सरीर को एक गुबारी की तरह पुला लेती है और इसी बीच हम आपको एक ऐसी मचली के बारे में भी बताएंगे जिसे पानी से बाहर निकालने पर बहुती दुखी दिखाई देती है तो दोस्तों दुनिया की 10 most unique and rare faces को देखने के लिए बने रहे यह वीडियो के अंद तक तो चली शुरू करते हैं आज की यूनिक अमेजिंग और इंट्रस्टिंग वीडियो को दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बैल एकन प्रेस कर लें क्योंकि हम आपको ऐसी इंट्रस्टिंग और अमेजिंग वीडियो लाते रहेंगे नमस्कार द दिखने पर ऐसा लगता है जैसे चोटे से खर्गोस को पानी में छोड़ दिया हो खर्गोस की तरह दिखने की बज़ा से ही इस मचली को सीवनी के नाम से जाना जाता है क्यूट और मासूम सी दिखने वाली ये मचली दूसरे जीवों के लिए खतरनाग भी है चोटी होने की बजाए से ये मचली दूसरे बड़े जीवों पर हमना तो नहीं कर सकती लेकिन कोई भी जीव इसे मारने या पर खाने की कोशिस करता है तो वो इस पर एक बार अटक करने के बारे में सोचेगा तक नहीं गो इसलिए क्योंकि इस मचली के सरीर में एक खतरनाग जहर पाया जात इस्तिमाल किया जा सकता है नम्मर 9 कॉफिन फिस गोल आकार की सननचना बाल इस मचली का पूरा सरीर काटों से भरा होता है काटितार सरीर होने की बज़ा से ये मचली बेहती डरावनी लगती है इस मचली को नजदीक से देखने पर ये कोई फूली हुए गुबबारे की तर लगती है इनका मुँख काफी बड़ा होता है और इनके छोटे छोटे दांत बहुत जादा नुकीले होते हैं ये मचली आधिक तर आउस्ट्रेलियन पूर्वी तटके साउथ वेस्टन प्रिसंत महासागर में पाई जाती है और इस मचली को समंदर में करीब 164 से लेकर 8202 फीट की गहराई में देखा जा सकता है कोगन वेस्ट करीब 22 सेंटीमीटर तक बढ़ सकती है इन मचलीयों की सबसे खास वात तो यह है कि ये मचली अपने गिल्स में पानी होगर कर खुद को खुला लेती है और करीब 4 मिनट तक अपनी सांस रोक कर ऑक्सीजन की जरूरत को पूरा भी कर सकती है शिकारी जीवो और मचलीयों से बचाओ के लिए यह मचली खुद को कुला कर इतना बड़ा कर लेती है कि सिकारी जीवो के लिए इस मचली को खाना बहुत मुस्केल हो जाता है ये अनोखी मचली केवल 25 सालों तक ही जिंदा रह सकती है हेलमेट की तरह दिखने बाला यह जीव जातर समंदर के किनारों पर पत्थरों या पर चट्टानों की सता पर चिपका हुआ पाये जाता है हेलमेट जैसे सननचना से यह जीव खुद को प्रोटक्टिवी करता है इसलिए ही जीव को हेलमेट अर्चन के नाम से जाना जाता है यह जीव गहरे जामुनी रंका होता है और साइज में छोटी सी बॉल के बराबर होता है आपको बता दें कि यह एक ऐसा अनोखा जीव है जो पानी में रहते हुए भी पानी में तैर नहीं सकता यह अधिकतर पत्थरों से चिपका हुआ ही पाय जाता है यह पानी में चलता तो है लेकिन बहुती धीमी गती से अगर बात की जाए इनके खाने की तो यह जीव खाने में अधिकतर सैवाल को खाना पसंद करते हैं और मौका मिलने पर यह अपने से चोटे चोटे जीवों को भी अपना भोजन बना लेते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि यह जीव समंदर में 200 साल तक जिंदर रह सकता है और इन जीवों की प्रजातियों की संख्या समंदर में धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही है इस मचली का पेट इतना लचीला होता है कि यह अपने पेट को 360 डिगरी फुला लेती है और यह ऐसा तवी करती है जब इसे किसी से डर लगता है इस मचली की 120 से भी जाद प्रजातियों पाई जाती है जो कि अधिकते प्रिसंत महाशागर और एटलैंटिक महाशागर के गर्म पाणी में पाई जाती है और इनमें से 30 प्रजातियों मीटे पाणी में भी पाई जाती है पफर मचलीयों में पाणी को स्टोर करने की चमता ज़्यादा होती है जब कभी इने किसी से डर लगता है तब है अपने सरीर को फुला कर एक गेंद के जासा बना लेती है अगर बात करें इस मचली की लंबाई की तो इस मचली की लंबाई करीब एक इंचस लेकर दो फीट तक होती है आपको जानकर हैरानी होगी कि पफर मचली की सभी प्रजातियों में जहर पाया जाता है एक रिसर्च के अनुसार एक पफर मचली में 30 इंसानों को मारने के लिए प्रयाप्त जहर होता है इतना जहर होने के बाब जूद भी जापान में इस मचली की कई प्रिजातियों को बड़े चाओ के साथ खाया भी जाता है नमबर 6 नॉटिलस फिस नॉटिलस फिस दुनिया में एक ऐसी फिस है जो कि प्रत्वी पर 500 मिलियन साल पहले से यान की 50 करोल साल पहले से अपना स्थित्व बना हुए है ये फिस डाइनसार के आने से 26 करोल साल पहले से ही अपना कबजा जमाए हुए है आपने अब तक कच्छुआ और स्नेल को ही अपने सेल के साथ देखा होगा लेकन ये नॉटिलस फिस भी कुछ ऐसी ही है जो कि हमेशा अपने सेल के साथ ही रहती है और ये सेल इसे दूसरे समुदरी जीवों से प्रोटेक्ट करते हैं इस फिस को रोसनी में बिल्कुल ना के बराबर दिखाई देता है इसलिए फिस समुदरी की हजारों फिट की गहराईयों में रहती है और जैसे ही सूरज ढल जाता है या नाइट हो जाती है तब ये फिस अपने सिकार पर निकलती है नाटिलस फिस, केकड़ा, जींगा और छोटी मचलियों को खाती है और इनकी सब से खास वात तो ये है कि ये साल में सिर्फ एक वारी फीमेल नाटिलस के साथ संबन बनाते हैं जब डिसरच के लिए एक साथी बहुत सारे नाटिलस फिस को पकड़ा गया तो उसमें जादतर मेल नाटिलस फिस को पाया गया ये फिस अपनी लाइफ में 15 साल से भी जादा समय तक जी सकती है ये मचली ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि ये कोई फिस नहीं बलकि एक पत्थर है ये बहुत ही जहरीली मचली है और तो और ये इस तरह से छिप जाती है कि कोई इसके सामने होते हुए भी इसे देख नहीं पाता है ये फिस बेहदी खतरनाक है इसका नाम स्टोन फिस इसलिए पड़ा क्योंकि ये पत्थर की तरह दिखती है इस मचली को आपको Pacific और Indian Ocean के आसपास देख सकते हैं अगर आप गलती से भी इसे पत्थर समझ कर इसके ऊपर खड़े हो गए तो ये आपके पैरों में जहर छोड़ देगी सन पहुचा सकती है लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये मचली बहुत ही छोटी होती है और इनसे हम इंसानों के लिए कोई भी खतरा नहीं है अगर इसकी लंबाई को देखा जाए तो अब तक की सबसे बड़ी खेंटोत फिस 6.3 इंच तक ही देखी गई है वैसे नॉर्मली इस फिस की लंबाई सिर्फ 3 इंच तक ही होती है इसका साइज छोटा होने की बजासे ये सिर्फ छोटे समुद्री जीवों को ही अपना सिका करती है नमबर 3 एलेफेंट फिस इससे जादा रेयर और यूनिक फिस आपने आज से पहले कवी नहीं देखी होगी समुद्र की दो सपीट की घहराई में पाई जाने वाली ये एक ऐसी फिस है जिसका मूँ बिलकुल हाती की तरह दिखाई देता है और इस मचली की नाग बि चार फीट तक बढ़ सकती है बैसे हमें इससे डणने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि ये मचली हम इंसानों के लिए कोई भी नुकसान ने पहुंचाती लेकिन जब इन मचलीं को हम इंसानों से खतरा मैसूस होता है तो ये मचलीं हम इंसानों पर भी हमला करने से नहीं जू होते है जो कि करीब सात फीट तक लंबी हो सकती है और इसी बज़ countless और नुकी और नुकी दांतों और कान्टे खुबसूरत और खतरनाक मचलियों को देखा होगा लेकिन ब्लॉप फिस एक ऐसी मचली है जो कि बदसूरत के साथ ही साथ होती दुखी लगती है तब पतानी इस मचली को किस वात का दुख है यह मचली आस्ट्रेलिया और तस्मानिया के समंदर के किनार उपर और न्यूजिल का फेस कोई दुखी इंसान की तरह लगता है इतनी घहराई में रहने के बाद भी यह मचली बहुत ही खुंखार सिकारी मचली होती है अगर इनके खाने की बात करें तो यह मचली खाने में अधिकतर केकड़ों को खाना पसंद करती है अलांकि आज के समाह में इन्हें एंड एंजर्ड इस्पीसीज घोसित कर दिया गया है क्योंकि समंदर में मचली यह बहुत ही कम बची होई है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही दोस्तो दुनिया वरकिन अनुखी और आजीब मचलियों में से आपको सबसे अच्छी मचली कौन से लगी मुझे नीचे कमेंट बॉ